हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स आज हम विज्ञान के महत्वपूर्ण फार्मूला को यहाँ पे देखेंगे। फ्रेंड्स ये ऐसे फार्मूला है जो आपके बोर्ड के एग्जाम में हंड्रेड परसेंटेज आने वाले फार्मूला है और इस पे आपके सवाल भी पूछता है। फ्रेंड्स जो अभी तक कुछ नहीं पढ़ा उनके लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट साबित होगा। फ्रेंड्स देखिए, ये कक्षा दस का बोर्ड का एग्ज़ाम आप सभी का विज्ञान का जो पेपर है सत्ताईस फरवरी को होगा, जिसमें ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट साबित होगा। चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हम देखते हैं पहला चैप्टर, जिसमें है प्रकाश का परावर्तन तथा अपवर्तन। प्रकाश के परावर्तन तथा अपवर्तन से संबंधित जितने भी इम्पोर्टेंट फार्मूला है यहाँ पे देखेंगे। और आपको यदि किसी सवाल में चिन्ह से संबंधित डाउट होता है तो इस वीडियो को देखने के बाद आपका डाउट क्लियर हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, प्रकाश के परावर्तन तथा अपवर्तन से संबंधित पहला फार्मूला आता है अवतल दर्पण और उत्तल दर्पण। तो फ्रेंड्स आप हमेशा याद रखिएगा कि अवतल दर्पण या उत्तल दर्पण दोनों के लिए फार्मूला होता है एक बटा के F equal to one upon U plus one upon V. देखिए अब इसमें आपका एफ जो होता है फोकस दूरी अर्थात दर्पण से फोकस दूरी होता है, यू क्या होता है वस्तु की दूरी, और v जो होता है प्रतिबिंब की दूरी। अब यहाँ पे फ्रेंड्स देखिए कि चिन्ह आप कब v F U का मान चिन्ह कब लेना है। देखिए फ्रेंड्स, जब सवाल में आपको अवतल दर्पण कहता है और उसमें कहता है वास्तविक प्रतिबिंब बन रहा है, तो उस कंडीशन में आपको एफ वी और यू तीनों का मान ऋणात्मक लेना है अर्थात माइनस में लेना है। ठीक है, तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आप दूसरा देखिए पांच कंडीशन में तो यह है, यदि सवाल में कहता है कि आभासी या काल्पनिक प्रतिबिंब बन रहा है तो उस दशा में आपको एफ यू और वी का मान, देखिए एफ का मान माइनस लेना पड़ेगा, यू का मान माइनस लेना पड़ेगा और वी का मान प्लस लेना पड़ेगा। ठीक है, ये अवतल दर्पण की कंडीशन थी। अब देखिए यदि सवाल में उत्तल दर्पण कहता है और जब उत्तल दर्पण बनता है तो उत्तल दर्पण के द्वारा हमेशा आभासी काल्पनिक प्रतिबिंब ही बनता है, तो उस कंडीशन में आपको एफ का मान प्लस लेना पड़ेगा, यू का मान माइनस लेना पड़ेगा और वी का मान प्लस लेना पड़ेगा। ठीक है, तो इसको आप एक जगह नोट कर लीजिएगा फ्रेंड्स, ये आपके सवाल के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट साबित होगा। चलिए फ्रेंड्स अगले फार्मूला को देखते हैं। देखिए आपका अगला फार्मूला है रेखीय आवर्धन। रेखीय आवर्धन को यम से दिखाते हैं। इसका फार्मूला होता है H dash upon H equal to minus V upon U. यहाँ पे भी पता है फ्रेंड्स आपकी प्रतिबिंब की दूरी होता है और यू क्या होता है वस्तु की दूरी। यहाँ एच डैश जो है प्रतिबिंब की लंबाई दिखाता है, एच जो होता है वस्तु की लंबाई को दिखाता है। चलिए फ्रेंड्स अगले फार्मूला को देखते हैं।
आपका अगला फार्मूला होता है स्नेल का नियम। स्नेल का नियम का formula sine I upon sine R जो होता है ये क्या होता है आपका नियतांक होता है। अगला फार्मूला होता है आपका, यदि कांच प्रकाश वायु से कांच में प्रवेश करती है तो उस समय आपका अपवर्तनांक का फार्मूला होता है A N G sine I upon sine R. देखिए फ्रेंड्स, अपवर्तनांक को कहीं पे एन से दिखाते हैं और कहीं पे ये म्यू से भी दिखाते हैं। यहाँ ए का मतलब है एयर अर्थात वायु और जी का मतलब ग्लास अर्थात कांच। तो इसका जो फार्मूला होता है sine I upon sine R होता है। देखिए फ्रेंड्स, सबसे ज़्यादा सवाल जो पूछता है इस पे आपके बोर्ड के एग्जाम में पूछता है कि बैगनी रंग का अपवर्तनांक क्या होता है और लाल रंग का अपवर्तनांक क्या होता है। ठीक है, ये आपके ऑप्शन में प्रश्न हमेशा देता है ऑब्जेक्टिव में कि बैगनी रंग का जो अपवर्तनांक होता है सबसे अधिक होता है, लाल रंग का जो अपवर्तनांक होता है सबसे कम होता है। इसको आप याद रखिएगा। आपका अगला इंपॉर्टेंट फार्मूला होता है ए एन जी। ए का मतलब वायु के सापेक्ष ग्लास का अपवर्तनांक जब पूछता है तो इसमें जो होता है ग्लास के अपवर्तनांक ए वायु का अपवर्तनांक क्या होता है एक दूसरे के अपोजिट होता है। तो ए एन जी जो होता है one upon G N A लिख सकते हैं, तो इसका यह फार्मूला होगा। चलिए एक उत्तल लेंस और अवतल लेंस से संबंधित इंपॉर्टेंट फार्मूला को देखते हैं। देखिए यहाँ पे क्या है, उत्तल लेंस अवतल लेंस। उत्तल लेंस कहे सवाल में या अवतल लेंस कहे, हमेशा एक ही फार्मूला होगा, एक बटा की एफ बराबर एक बटा के we minus एक बटा के यू. इस फार्मूला को देखिए यहाँ पे आप याद रखिएगा हमेशा भी पहले होगा यू बाद में होगा। ठीक है, फार्मूला में कंफ्यूजन हो जाता है कि पहले भी रहेगा कि यू, तो हमेशा याद रखिएगा पहले भी होता है फिर यू होता है। यहाँ एफ का मतलब है फोकस दूरी, भी का मतलब है प्रतिबिंब की दूरी, यू का मतलब है तो वस्तु की दूरी। अब चलिए चिन्ह से संबंधित यहाँ भी कंसेप्ट देख लेते हैं कि कहाँ पे कौन सा चिन्ह हमें लेना पड़ेगा। देखिए यदि उत्तल लेंस सवाल में कहता है और वहाँ पे वास्तविक प्रतिबिंब बन रहा है तो उस समय आपको u का मान माइनस में लेना है और f का मान प्लस और v का मान प्लस में लेना है। ठीक है, लेकिन आपका प्रतिबिंब काल्पनिक या आभासी बनता है तो उस समय u का मान माइनस, f का मान माइनस और v का मान माइनस में लेना पड़ता है। ठीक है, इसको एक जगह कहीं नोट कर लीजिएगा फिर और इस पर एक दो सवाल लगाइएगा जिससे आपका कंसेप्ट एकदम क्लियर हो जाएगा। चलिए अगले फार्मूला को देखते हैं। आपका अगला फार्मूला रेखीय आवर्धन, यम बराबर H dash upon H equal to V upon U होता है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे एच डैश क्या प्रतिबिंब की लंबाई, एच वस्तु की लंबाई। रेखी देखिए उत्तल लेंस या लेंस से संबंधित रेखीय आवर्धन का फार्मूला और दर्पण से संबंधित रेखीय आवर्धन का फार्मूला दोनों समान होता है। लेकिन लेंस में क्या होता है कि यहाँ पे आपका प्लस में होता है, भी अपान यू होता है, लेकिन आपका जब दर्पण में रेखीय आवर्धन का फार्मूला लगाएंगे तो यहाँ पे सिर्फ माइनस होता है। ठीक है, फार्मूला लिखे होंगे तो उससे आप एक दूसरे से तुलना करके देख लीजिएगा। चलिए अगले फार्मूला को देखते हैं। आपका अगला फार्मूला है लेंस की क्षमता। ठीक है, लेंस की क्षमता देखिए इस पे आपका बहुत प्रश्न बोर्ड के एग्जाम पूछता है फ्रेंड। देखिए लेंस की क्षमता पी इक्वल टू एक बटा के फोकस दूरी अर्थात जब मीटर में यानी फोकस दूरी को हमेशा मीटर में लेना है तो P equal to one upon F, ठीक है। फार्मूला इसको याद रखिएगा और इसका मात्रक याद रखिए फ्रेंड्स, ये बहुत पूछता है, डायोप्टर होता है। क्या होता है? डायोप्टर होता है। लेंस की क्षमता का मात्रक क्या होता है? डायोप्टर। और डायोप्टर को किससे दिखाते हैं? डी से दिखाते हैं, ठीक है। चलिए देखिए यदि एफ क्या हो, सेंटीमीटर में दिया हो, देखिए एफ यहाँ पे मीटर में दिया था तो ये फार्मूला है। यदि सेंटीमीटर में देगा तो सिर्फ क्या करना है, यहाँ एक की जगह पे सौ ले लेंगे और एफ अपान एफ कर लेंगे, और इसका भी मात्रक क्या होगा फ्रेंड्स, डायोप्टर ही होगा, ठीक है, डायोप्टर, ठीक है। सवाल में यदि माइनस दिया रहा है, अरे सॉरी दोस्तों, यदि सवाल में सेंटीमीटर दिया है तो यहाँ पे सौ लेना है, यही आपको ध्यान देना है। चलिए एक कंसेप्ट को और देखते हैं। यहाँ पे उत्तल लेंस की क्षमता हमेशा प्लस होता है, अवतल लेंस की क्षमता हमेशा क्या होता है, माइनस होता है। चलिए अगले सवाल को, अगले फार्मूला को देखते हैं। यहाँ पे देखते हैं प्रिज्म के पदार्थ का अपवर्तनांक, यानी प्रिज्म से संबंधित फार्मूला में पूछेगा अपवर्तनांक, तो N equal to sine A plus del M upon two sine A upon two. यहाँ ए जो होता है प्रिज्म का कोण होता है और डेल एम क्या होता है, अल्पतम विचलन कोण होता है, ठीक है। चलिए और अगला फार्मूला देखते हैं हम। यहाँ पे देखते हैं विद्युत से संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट फार्मूला बन सकते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ विभवांतर का फार्मूला होता है V equal to W upon Q। विभवांतर को V से दिखाते हैं, W अपान क्यू, डब्लू क्या है, कार्य है, क्यू क्या है, आवेश है। देखिए विभवांतर का मात्रक क्या होता है, वोल्ट। मात्रक फ्रेंड्स जरूर आप याद रखिएगा कि विभवांतर का मात्रक क्या होता है, वोल्ट, और या जूल पर कुलाम भी कहते हैं, वोल्ट होता है या जूल पर कुलाम भी होता है। आपका अगला फार्मूला है विद्युत धारा से संबंधित। यहाँ पे विद्युत धारा से संबंधित देख लेते हैं फ्रेंड्स। देखिए विद्युत धारा का फार्मूला होता है I equal to Q upon T, अर्थात विद्युत धारा का मात्रा क्या होता है, एम्पियर होता है या कुलाम पर सेकेंड होता है। यहाँ पे सेकेंड लिखा है फ्रेंड्स, कुलाम पर सेकेंड। देखिए यहाँ पे Q को हम क्या बोलते हैं, आवेश, और T को क्या बोलते हैं, समय को किससे दिखाते हैं, T से। देखिए यहाँ T क्या है आपका समय है, Q क्या है, आवेश है, ठीक है। देखिए अब इसी को जैसे यहाँ आवेश निकलना होगा तो यहाँ पे I का T में गुणा कर देंगे तो Q equal to I T coulomb हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे Q equal to N I T जो है, यहाँ पे एन जो है तो इलेक्ट्रॉनों की संख्या है, ठीक है, और इसका मात्रक कुलाम ही होता है, आवेश का मात्रक। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट आप याद रखिएगा कि एक कुलाम आवेश में इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितना होती है, तो एक कुलाम आवेश में इलेक्ट्रॉनों की संख्या छः दशमलव दो पाँच गुणे दस पे अट्ठारह इलेक्ट्रॉन होते हैं। कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, छः दशमलव दो पाँच गुणे दस पे अट्ठारह। फ्रेंड्स इस वीडियो में विद्युत धारा से संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट फार्मूला, दर्पण हो या लेंस हो, सब जितने भी इंपॉर्टेंट फार्मूला है सभी फार्मूला को यहाँ पे लिखाया गया है, ठीक है। देखिए ओम का नियम, ओम का नियम क्या होता है, V upon I equal to R, यानी आर क्या होता है, कांस्टेंट होता है। यहाँ पे V क्या है, वोल्ट है, आई क्या है, धारा है, आर क्या होता है, प्रतिरोध होता है, ठीक है। अब यहाँ पे देखते हैं विद्युत प्रतिरोध। वैद्युत प्रतिरोध जो होता है R equal to V upon I होता है, ठीक है। अभी V बताएं वोल्ट होता है, आई क्या होता है, धारा होता है। वैद्युत प्रतिरोध का मात्रक ओम होता है, इसका सिंबल इस तरह दिखाते हैं, ठीक है। और अगला फार्मूला होता है R equal to rho L upon A ohm होता है। इसके साथ फ्रेंड्स आप याद रखिएगा कि जो वैद्युत प्रतिरोध होता है किस पे किस पे निर्भर करता है। वैद्युत जो प्रतिरोध होता है ये आपका निर्भर करता है उसके लंबाई, यानी तार की लंबाई पे निर्भर करता है, यानी आपका क्या होगा, लंबाई बढ़ेगा तो प्रतिरोध बढ़ जाता है, ठीक है। और यहाँ क्रॉस सेक्शनल एरिया में क्षेत्रफल पर, यानी क्षेत्रफल यानी कि कहने का मतलब क्या है कि तार का क्षेत्रफल बढ़ेगा यानी उसका क्रॉस सेक्शनल एरिया, तो उसका रेजिस्टेंस घट जाता है, ठीक है। और प्रतिरोध जो निर्भर करता है तार के पदार्थ पर निर्भर करता है और तार के ताप पर निर्भर करता है। यहाँ जो रो होता है फ्रेंड्स, यहाँ पे रो को क्या दिखाते हैं, रो इक्वल टू दिखाते हैं, ये वैद्युत विशिष्ट प्रतिरोध होता है। क्या होता है, विशिष्ट प्रतिरोध, विशिष्ट प्रतिरोध होता है। इसका मात्रक फ्रेंड्स आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसका मात्रक जो होता है, मात्रक ओम मीटर होता है। क्या होता है फ्रेंड्स, ओम मीटर, इसको याद रखिएगा, ठीक है फ्रेंड्स, ओम मीटर। चलिए अगले फार्मूला को देखते हैं। अगला फार्मूला है प्रतिरोध का संयोजन, ठीक है। यहाँ पे जब श्रेणी में जोड़ते हैं प्रतिरोध को, देखिए R one R two R two R three जो होता है सीरीज में जोड़ते हैं तो उस समय जो तुल्य प्रतिरोध होता है R one plus R two plus R three होता है। जब इसको समानांतर में जोड़ते हैं, इसका कनेक्शन इस प्रकार होता है R one R two R three. जब इसको हम क्या करते हैं समांतर में जोड़ते हैं तो उस समय इसका प्रतिरोध हो जाता है कि one upon R equal to one upon R one plus one upon R two plus one upon R three. इस फार्मूले को आप याद रखिएगा, ठीक है। आपका अगला फार्मूला देख लेते हैं फ्रेंड्स। फ्रेंड्स जितने भी यहाँ पे फार्मूला है आपके बोर्ड के एग्जाम के लिए सभी इंपॉर्टेंट है, किसी फार्मूला को आप छोड़िएगा मत, ठीक है। देखिए यहाँ पे क्या है आपका वैद्युत ऊर्जा। वैद्युत ऊर्जा जो होता है V गुणे Q, यहाँ V जो होता है विभवांतर होता है, Q जो होता है आवेश होता है। वैद्युत ऊर्जा का मात्रक याद रखिएगा कि जूल होता है। क्या होता है, जूल। इसका अगला फार्मूला होता है, आपको पता होगा फ्रेंड्स कि यहाँ पे आपका अगला फार्मूला है W equal to V I T. अब वी I T कैसे हुआ है, जैसे यहाँ पे Q equal to अभी पता है आपको क्या होता है, I T होता है। Q equal to क्या होता है, I T होता है। तो यहाँ पे आपका V तो अपने जगह पे है और Q के जगह पे I T रख दिए, इसलिए हो गया फार्मूला W का वी I T. तो वैद्युत वैद्युत ऊर्जा का फार्मूला ये है। अगला formula W equal to V I T joule है। अगला फार्मूला है I square R T joule है। इस last formula V square T upon R joule है, ठीक है। ये सभी फार्मूले जो हैं आपके बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूला, ठीक है। देखिए यहाँ पे आप याद रखिएगा कि एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट कितना होता है, एक दशमलव छः गुणे दस में माइनस उन्नीस कुलाम होता है, जूल होता है, ठीक है। इलेक्ट्रॉन वोल्ट कहेगा तो इसका मात्रा कितना हो जाएगा, जूल। तो ये याद रखिएगा आपके बोर्ड के ऑप्शन में, ऑब्जेक्टिव में, बहुविकल्पीय में पूछ देता है सवाल। अब चलिए उष्मा की देख लेते हैं। उष्मा से संबंधित जितने फार्मूला बन सकते हैं सभी फार्मूला को यहाँ पे देखते हैं। देखिए उष्मा की जो माप होता है यह चीज करूँ डब्ल्यू अपान चार दशमलव दो कैलोरी, यानी कैलोरी में बताना होगा तो जो वैद्युत ऊर्जा है उसमें चार दशमलव दो से भाग दे देंगे तो कैलोरी हो जाएगा। ये कैलोरी क्यों होगा, देखिए यहाँ पे आपका है कि एक कैलोरी बराबर चार दशमलव दो जूल होता है। यहाँ पे यह चीज़ कल अब देखिए यहाँ पे आपको दिखा देते हैं कि फार्मूला याद करने में आपको दिक्कत ना हो। यहाँ पे जितने वैद्युत ऊर्जा के फार्मूला है उन सब में आपको क्या करना है, सिर्फ चार दशमलव दो से भाग देना है तो अगला फार्मूला बन के तैयार हो जाएगा। चलिए यहाँ पे दिखाते हैं आपको। देखिए यहाँ पे यहाँ पे क्या है, H equal to V I T, इसमें चार दशमलव दो से भाग दे देंगे कैलोरी में बदल जाएगा। H equal to I square R T, इसमें चार दशमलव दो से भाग दे देंगे कैलोरी में बदल जाएगा। एच जो होता है उसमें we square T अपान चार दशमलव दो आर कर देंगे तो कैलोरी में बदल जाएगा। ठीक है, तो ये उष्मा से संबंधित फार्मूला थे। चलिए अगले फार्मूला को देखते हैं। आपका अगला फार्मूला है वैद्युत सामर्थ्य या वैद्युत शक्ति, दोनों का मतलब एक ही है। तो वैद्युत सामर्थ्य कहेंगे या वैद्युत शक्ति। ठीक है, वैद्युत शक्ति को किससे दिखाते हैं हम, पी से दिखाते हैं। ठीक है, और पी इक्वल टू फार्मूला क्या है, डब्ल्यू बाई टी। ठीक है, डब्ल्यू क्या है यहाँ पे जूल है मतलब कार्य है, और टी क्या है समय है। तो देखिए पी का जो वैद्युत शक्ति या वैद्युत सामर्थ्य का मात्रक होता है वाट होता है, या इसे जूल पर सेकेंड भी कहते हैं। ये फार्मूला बन जाएगा P equal to V I T watt हो जाएगा, या P equal to I square R watt में होगा, P equal to V square upon V square upon R watt में। ठीक है, तो इसका पी का ये फार्मूला है, इस रूप में इतने लिख सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए आपका क्या है कि एक अश्वशक्ति बराबर, याद रखिएगा कि एक अश्वशक्ति बराबर होता है सात सौ छियालीस वाट। ठीक है, तो सात सौ छियालीस वाट रखिएगा। चलिए अगले फार्मूला को देखते हैं। देखिए आपके सामने अगला फार्मूला है कि किलो वाट घंटा, जिसे हम यूनिट भी कहते हैं, तो किलो वाट घंटा का फार्मूला होता है। इस पर भी प्रश्न आपके एग्जाम में पूछता है कि किलो वाट आवर बराबर क्या होता है, वी I T. ठीक है, वी I T करके उसमें क्या करेंगे, एक हज़ार से भाग दे देंगे तो किलो वाट आवर में हो जाएगा। यही क्या होगा, जूल, इसका मात्रा क्या होगा, जूल। या इसी को लिख सकते हैं किलो वाट बराबर पी गुणे टी टी अपान एक हज़ार जूल। यहाँ पी क्या है आपका, शक्ति है। क्या है आपका पी, यहाँ पे जो है वैद्युत शक्ति है। ठीक है, साथ में याद रखिए क्या है, पी वैद्युत शक्ति है। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स कि एक किलो वाट आवर बराबर कितना होता है, तीन दशमलव छः गुणे दस पे सिक्स जूल। चलिए अब देखते हैं अगला फार्मूला। देखिए ये कहता है कि एक समान क्षेत्र में स्थित धारावाही चालक पर जो बल लगता है उसका फार्मूला होता है F equal to I B L sine theta होता है। यदि थीटा का मान जब दिया रहेगा कि नब्बे अंश है तो उस समय फार्मूला हो जाएगा F equal to I B L. ठीक है, अब अगला फार्मूला होता है आपका कि प्रेरित विद्युत वाहक बल, प्रेरित विद्युत वाहक बल का फार्मूला होता है कि E equal to minus N d phi upon d T volt. ठीक है, ये आपके भौतिक विज्ञान से संबंधित जितने भी इम्पोर्टेंट फार्मूला थे और जिस पे आपके बोर्ड के एग्जाम में सवाल पूछे जाते हैं वह सभी फार्मूला यहाँ पे थे। इस फार्मूला को आप कॉपी पे नोट करके इसको एक दो बार लिखें, जिससे आपको ये सभी फार्मूला याद हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स, आप इसी प्रकार का वीडियो प्राप्त करने के लिए आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें।